Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 और आगे worksheet 5। ओके, और इसके पहले के जो क्वेश्चन है हम लोग सॉल्व कर लिए थे पिछले वीडियोज में, वो सब वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं और समझ लेंगे क्या कहा गया है। तो क्या कहता है देखिए, an athlete runs around a circular park ten times. Okay, ten times run करता है, ये तो कह दिया। और क्या है, सर्कुलर पार्क है। If the diameter of park is 280 metre, find the distance covered by the athlete in kilometres. Okay, तो हम लोग यहाँ पे अच्छे से समझ पाए इसलिए चलिए एक यहाँ पे ना हम लोग सर्कुलर है ना पार्क बना लेते हैं। मान लीजिए कि ये हम लोग सर्कुलर पार्क मान लेते हैं इसको, तो और इसका अपना डायमीटर दिया हुआ है, है ना, ये देखिए डायमीटर कितना दे रखा है, डायमीटर दे रखा है 280। ओके, तो डायमीटर क्या होता है बताइए, ये सेंटर है, सेंटर से पास करने वाला स्ट्रेट लाइन है ना, ये क्या है ना मेरा डायमीटर है। और डायमीटर कितना दिया हुआ है, 280 मीटर। चलिए आगे कहा गया है कि 10 टाइम्स राउंड लगाता है, कितना राउंड्स लगाता है, 10 टाइम्स। ओके, तो पहले हम इसका ये निकाल लेते हैं, क्या ये पेरीमीटर, पेरीमीटर मतलब बाउंड्री। हाँ, तो इससे हमको ये पता चल जाएगा कि अगर एक बार वो चक्कर लगाएगा तो कितना डिस्टेंस कवर करेगा। तो एक चक्कर लगाने से कितना डिस्टेंस कवर करेगा ये तो पता चल जाएगा हमको। ओके, फिर हम उसको 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 10 टाइम्स में कितना डिस्टेंस कवर करता है वो हमको पता चल जाएगा। ओके, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे diameter of the park. Park का डायमीटर कितना दिया हुआ है, 280 मीटर। फिर सरकमफेरेंस कैसे निकालेंगे, सरकमफेरेंस का निकालने का फॉर्मूला होता है 2 पाई आर. ओके, हम ये जानते हैं, या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पाई डी। ओके, पाई डी भी हम लोग लिख सकते हैं। तो चूंकि क्यों लिख सकते हैं, तो देखिए डी इक्वल टू होता है two R, D equal to क्या होता है टू आर. तो ये जो मेरा था टू और आर, ये दोनों मिलके क्या हो गया ना डी। तो अब हमारे पास पाई का वैल्यू क्या है ट्वेंटी टू बाई सेवन, और बताइए डी का वैल्यू, डी मीन्स डायमीटर हो रहा है 280 मीटर। इसको कैंसिल आउट कर लेते हैं, 7 से 28 कैंसिल हो रहा है 4 टाइम्स में, और एक ये जीरो था। तो अब इसको हम मल्टीप्लाई कर लिए तो क्या हो गया आप बताइए, 22 और 4 को मल्टीप्लाई कर लिए तो हाँ, ये होता है 88 और 1 0, दैट इज़ है ना, ये हो गया हमारे पास eight hundred and eighty metre. तो ये क्या निकला, ये निकल गया डायमीटर, सॉरी डायमीटर नहीं, ये सरकमफ्रेंस निकल गया। तो सरकमफ्रेंस निकल गया मतलब एक राउंड में ये इतना डिस्टेंस को कवर कर लेता है। तो हमको यहाँ पे निकालना है टेन टाइम्स में। ओके, तो आइए हम लिखेंगे distance covered in ten rounds. तो टेन राउंड्स में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, टेन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो टेन से मल्टीप्लाई किए तो क्या हुआ, eight thousand and eight hundred metre. चूँकि हमको किलोमीटर में चाहिए तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। ओके, चूँकि ये अपना मीटर में है ना, तो थाउजेंड से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो ये क्या हो जाएगा बताइए, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, तो ये हो जाता है मेरे पास एट पॉइंट एट किलोमीटर आंसर। तो अपना आंसर क्या आ गया ना, एट पॉइंट एट किलोमीटर। ओके, ये यहाँ पे थाउजेंड से डिवाइड किए हम लोग। तो चलिए अब हम आगे बनाते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। ओके, वो भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आइए। नहीं, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। ओके, आइए हम लोग ट्वेल्व को सॉल्व करते हैं। एक circular piece of thin wire, कैसा है थिन वायर, सर्कुलर है। Okay, is converted into a rhombus. किस तरह में कन्वर्ट कर दिया गया, रोम्बस में। और रोम्बस का साइड कितना है, इलेवन सेंटीमीटर। आगे क्या कहा गया है, find the diameter of the circular piece. Okay, तो हम कैसे समझेंगे, है ना, एक सर्कुलर हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं वायर। मान लीजिए कि ये सर्कुलर वायर है। ओके, और इसको किस में कन्वर्ट कर दिया गया है, इसको कन्वर्ट कर दिया गया है रोम्बस में। तो रोम्बस हम लोग किसको कहते हैं, रोम्बस हम लोग वैसा है ना क्वाड्रिलेटरल को कहते हैं जिसका सारा साइड इक्वल हो, बट एंगल जो हो वो नब्बे डिग्री के बराबर, नाइन्टी के बराबर नहीं हो। अगर वो नाइन्टी के बराबर होगा तो फिर वो मेरा स्क्वायर बन जाएगा। ओके, तो यहाँ पे एंगल कितना है ना, नाइन्टी डिग्री से कम है और ये ज़्यादा है। ओके, तो ये हम लोग समझ गए कि रोम्बस में बना दिया गया है। और इसका साइड कितना है, तो इलेवन सेंटीमीटर ये हम लोग को दे दिया गया है। तो हाँ ना, ये देखिए चूँकि यह सर्कुलर लूप था और इसको किस में कन्वर्ट किया गया है, रोम्बस में। तो इसका जो डायमीटर, इसका जो सरकमफ्रेंस होगा किसका, ये सर्कुलर है ना पीस ऑफ वायर का, वो इक्वल होगा किसका, इसका पेरीमीटर का इक्वल होगा। ओके, ये इक्वल होगा। तो पेरीमीटर ऑफ ये मेरा क्या है, रोम्बस इज इक्वल टू ये हो गया मेरा क्या, ये हो गया मेरा सर्कुलर वायर। तो सर्कुलर जो वायर है इसके जो ये होगा मेरा सरकमफ्रेंस और ये पेरीमीटर दोनों इक्वल होगा। आइए हम लोग यहाँ पे उसी प्रिंसिपल को यूज कर लेते हैं। हम लोग लिखेंगे क्या यहाँ पर, side of rhombus equal to eleven centimetre दे रखा है। ओके, और फिर आगे हम यहाँ पे लिखते हैं sir circumference of circular wire is equal to perimeter of the rhombus. ये हम लोग अभी समझ चुके हैं कैसे हो रहा है। तो सरकमफेरेंस का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, सरकमफेरेंस का फॉर्मूला हो जाएगा टू पाई आर। और ये पेरीमीटर का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, चूंकि ये रोम्बस है तो सारे साइड बराबर होंगे, तो फोर इंटू साइड। ओके, तो यहाँ पे हम आगे वैल्यू पुट कर लेते हैं, तो टू पाई आर। ओके, तो पाई का वैल्यू तो हमको रखना पड़ेगा, है ना, ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर हमको निकल जाएगा, और यहाँ पे फोर और साइड का वैल्यू कितना है इलेवन। तो चलिए हम आगे देख लेंगे, हो जाता है मेरे पास forty four divide by seven into R, और ये हो गया हमारे पास फोर्टी फोर सेंटीमीटर। तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा आप बताइए, देयरफॉर, देयरफॉर आर का वैल्यू हो जाएगा हमारे पास फोर्टी फोर, और ये चूँकि फोर्टी फोर मल्टीप्लाई में है तो राइट साइड जाके डिवाइड में, और ये मेरा डिनोमिनेटर में है सेवन डिवाइड में है तो राइट साइड जा कर के मल्टीप्लाई में। अब यहाँ पे हम आसानी से काट सकते हैं। ओके, तो हमको रेडियस क्या मिल गया ना, हमको रेडियस मिल जा रहा है सेवन सेंटीमीटर। अब हमको क्या कहा गया है, फाइंड दी डायमीटर। ओके, तो डायमीटर कैसे निकालेंगे, डायमीटर इक्वल टू होता है टू इंटू आर। हाँ, तो देयरफॉर हम लिखेंगे diameter, diameter is equal to two into R. Okay, radius का डबल होता है डायमीटर, तो टू और रेडियस कितना है सेवन सेंटीमीटर, मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया फोर्टीन सेंटीमीटर। ये क्या आ गया अपना डायमीटर आ गया, किसका, सर्कुलर पीस ऑफ जो वायर था इसका डायमीटर निकल गया। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 13 है हमारे पास, a race track is in the form of a ring. Okay, ring के रूप में है, whose inner circumference is 352 meter and outer circumference is 396 meter. Find the width of the track. तो हम यहाँ पे ट्रैक बना लिए हैं, आप देखिए ये है ट्रैक। तो ट्रैक का यहाँ पे क्या बताया गया है, ट्रैक का ये देखिए इनर है ना, इनर सरकमफेरेंस है ये, ओके, अंदर का, और ये कितना दिया हुआ है 352, और ये अपना आउटर सरकमफेरेंस है। ये देखिए आउटर सरकमफेरेंस कितना दे रखा है, आउटर सरकमफेरेंस दे रखा है 396। अब क्या कहता है कि इसकी चौड़ाई क्या है, विड्थ। हाँ, ये जो ट्रैक है इस ट्रैक का क्या चौड़ाई है। ओके, तो हम लोग यहाँ पे इसको बना लेते हैं कि कितना चौड़ाई है। इसको सॉल्व करने के लिए ना पहले हम लोग को ये आउटर रेडियस निकालना पड़ेगा और फिर इनर रेडियस निकालना पड़ेगा, और दोनों को हम लोग क्या करेंगे ना, डिफरेंस ले लेंगे दोनों का। ओके, तो हमारा ये क्या निकलेगा, ये चौड़ाई कितना है ये हमको पता चल जाएगा। आइए हम लोग सॉल्व करते हैं।
तो हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं, ओके, क्या मान लिए, लेट, है ना, कि ये जो आउटर रेडियस है वो आर है, कैपिटल आर, और इनर रेडियस है वो क्या है मेरा, स्मॉल आर। तो इनर सरकमफेरेंस हमारे पास दिया हुआ है 352, तो ये हम लिखेंगे क्या, सरकमफेरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर. चूँकि ये इनर है तो हम लोग यहाँ पे छोटा आर लिए, तो यहाँ पे स्मॉल आर लिए। ओके, अब इसका फॉर्मूला ये रख दिए वैल्यू 352। तो आइए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, तो आपको क्या मिल जाएगा, हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेते हैं। ओके, तो आप देखिए कि 2 है हमारे पास और पाई का वैल्यू होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन होता है। अब इसके बाद आर को हम आर रखेंगे, चूँकि आर का वैल्यू दिया हुआ नहीं है, तो ये हमारे पास 352। तो आर हम कैसे निकालेंगे, देयरफॉर आर इक्वल टू ये 352 है ना, मल्टीप्लाइड बाय सेवन हो जाएगा। ओके, और डिवाइड में हो जाएगा हमारे पास टू एंड ट्वेंटी टू। ओके, तो आइए हम इसको कैंसिल आउट कर लेते हैं। 22 का टेबल में ये 16 टाइम में चला जाएगा। ओके, और ये 2 से हम डिवाइड किए इसको 16 को, तो हमको 8 मिल गया। अब 8 और 7 को मल्टीप्लाई कर लिए तो क्या हो गया ना, 56। ये क्या आ गया हमारे पास, मीटर। नेक्स्ट हमारे पास है आउटर सरकमफेरेंस, इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो आउटर सरकमफेरेंस के लिए ना हम लोग 2 पाई और कैपिटल आर रखेंगे, चूँकि यहाँ हम लोग कैपिटल आर माने हुए। और यहाँ पे देखिए ये वैल्यू दिया हुआ है 396, तो यहाँ पे पुट कर दिए। चलिए अब फिर से हम सेम कर लेते हैं, पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये रहा अपना आर 396। चलिए अब हमको आर चाहिए, तो आर का वैल्यू कैसे निकलेगा, ये देखिए 396 और ये चूँकि 2 और 22 मेरा मल्टीपल में है तो यहाँ पे डिवाइड में आएगा, और ये 7 मेरा ना मल्टीपल में जाएगा। ओके, चूँकि इधर डिवाइड में है। अब हम लोग कैंसिल आउट कर लेते हैं। तो ये हमारा ना 22 का टेबल से अगर डिवाइड करेंगे तो ये 18 टाइम में चला जाएगा, और फिर 2 से इसको हम डिवाइड कर लेंगे तो 9 मिल जाएगा। अब 9 और 7 को मल्टीप्लाई कर लिए तो क्या हो गया, 63 मीटर। अब देखिए हमारे पास कैपिटल आर निकल गया, ये स्मॉल आर निकल गया, दोनों को हम माइनस कर देंगे तो क्या मिलेगा अपना, विड्थ मिल जाएगा, क्या चौड़ाई है ट्रैक का। Okay, therefore width of the track है ना, capital R minus small R, that is outer radius minus inner radius. Okay, outer radius minus inner radius, तो आउटर रेडियस 63 मीटर और इनर रेडियस 56 मीटर। अब बताइए माइनस करने पर क्या मिलेगा, 7 मीटर। ओके, तो 7 मीटर क्या हो गया ना, ट्रैक का चौड़ाई हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 14 है, radius of circular region is 63 centimetre. फिर कहता है find the least length of rope which is sufficient to encircle the circular region. Okay, circular region को इंसर्कल करने के लिए है ना कितना लेंथ चाहिए रोप का, वो हमको निकालना है। तो चूंकि रेडियस दे रखा है तो हम लोगों को क्या निकालना है ना, सरकमफ्रेंस। ओके, सरकमफ्रेंस काउंट करेंगे और ये अपना आंसर आ जाएगा। तो आइए हम लोग सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला पुट कर लिए यहाँ पे टू पाई आर। ओके, और टू पाई का वैल्यू क्या होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन हम लोग रखेंगे और आर अपना सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर दे दिया है। हम यहाँ पे कैंसिल आउट कर लेते हैं सेवन से सिक्सटी थ्री को, तो ये नाइन टाइम में चला जाएगा। ओके, और इसके बाद हमारे पास क्या बच गया, हमारे पास यहाँ पे फोर्टी फोर और मल्टीप्लाई हो गया और नाइन सेंटीमीटर। तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और plus three that is thirty nine. Okay, ये हो गया सेंटीमीटर। क्या आ गया हमारा, ये सरकमफ्रेंस आ गया। तो हम लोग यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हम लोग नोट करेंगे required length of rope. Okay, ये हो गया 396 सेंटीमीटर आंसर। सो यहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं worksheet 5 के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.